जब से मैंने यहाँ पर iPad परचेस किया, मेरे को एक ही दिक्कत थी कि मेरे को यहाँ पर WhatsApp चाहिए था, बट WhatsApp नहीं मिल रहा था। बट फाइनली आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं, मेरे iPad में मैंने अपना WhatsApp है उसको इंस्टॉल भी कर लिया है, ये प्रॉपर तरीके से वर्क भी करता है और यहाँ पर कोई भी इश्यू देखने को नहीं मिलता है। इवन आप लोगों को यहाँ पर जितने भी सारे WhatsApp स्टेटस है, यहाँ पर ब्रॉडकास्ट है, WhatsApp ग्रुप है, चैनल है, सब कुछ देखने को मिल जाता है। अगर किसी को आप लोगों को मैसेज करना है तो आप मैसेज भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जो भी मैसेज आ जाता है वो भी आप लोगों को देखने को मिल जाता है और प्रॉपर तरीके से विदाउट एनी इश्यू आपकी iPad में WhatsApp अब चलने वाला है। कैसे यूज करना है चलिए मैं आपको बताता हूं। तो आगे बढ़ने से पहले गाइस, आपने अभी तक हमारी चैनल techrush को SUBSCRIBE नहीं किया है तो फॉर मोर iPhone और iPad वीडियो देखने के लिए आप हमारी यूट्यूब चैनल techrush को SUBSCRIBE जरूर कर देना। तो दोस्तों सबसे पहला स्टेप क्या रहेगा, आप लोगों को अपने iPad में सफारी ब्राउजर या फिर कोई और ब्राउजर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद गूगल में आ जाना है और यहां पर टाइप करना है WhatsApp web. WhatsApp web जैसे ही टाइप करेंगे तो आपकी डिवाइस में सबसे पहला जो वेबसाइट आ जाएगा web dot WhatsApp dot com, उस पर आप लोगों को टैप करना है। टैप करने के बाद आपकी डिवाइस में यहां पर एक क्यूआर शो करेगा। तो यहां पर आप लोगों को क्या करना है, इस पेज को आप लोगों को बुक मार्क करना है। कैसे करना है, यहां पर जो शेयर डॉट आप लोगों को देखने को मिल जाता है, इस शेयर आइकन पर आप लोगों को टैप करना है। टैप करने के बाद आप लोगों को थोड़ा सा स्क्रॉल करना है तो आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है ऐड टू होम स्क्रीन। मान लीजिए ये ऑप्शन आपकी डिवाइस में देखने को ना मिले तो थोड़ा और स्क्रॉल करेंगे, इसके बाद यहां पर एडिट एक्शन बटन पर टैप कर देना है। टैप करने के बाद गाइस यहां पर आप लोगों को ऐड टू होम स्क्रीन लिखा हुआ है, यहां पर प्लस बटन पर टैप करके डन पर क्लिक कर देना है। अब यहां पर क्या करना है, जैसे आप ऐड टू होम स्क्रीन पर टैप करेंगे तो आप लोगों को यहां पर WhatsApp web लिखा हुआ देखने को मिल जाता है। अभी राइट now show करने के लिए यहां पर मैं अपना जो नाम है चैनल का वो लिख लेता हूं। तो यहां पर मान लीजिए मैंने लिख दिया techrush, आप WhatsApp ही लिखना। इसके बाद आप लोगों को क्या करना है, इस ऐड बटन पर टैप करना है। तो आप देख सकते हैं मेरा techrush लिखा हुआ जो WhatsApp है वो आ चुका है। जैसे ही यहां पर टैप करेंगे तो आपके डिवाइस में कुछ इस तरह का जो स्क्रीन है वो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, अपना कोई भी iPhone कोई भी Android डिवाइस है उसके WhatsApp को ओपन करना है। इसके बाद आप लोगों को ये जो थ्री लाइन है सेटिंग का, वहां पर टैप करना है और यहां पर लिंक डिवाइसेस पर टैप करना है। यहां पर आप लोगों को क्या करना है, लिंक और डिवाइस लिखा हुआ है, यहां पर टैप करके यूज मोबाइल डेटा पर टैप करेंगे, अपना iPhone या अपने Android का पासवर्ड डालेंगे। इसके बाद जैसे ही आप इस क्यूआर को स्कैन करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपका ये जो WhatsApp है वो आप यहां पर कंटिन्यूसली और पूरा जो डेटा है वो आपकी डिवाइस में यहां पर ट्रांसफर हो जाएगा और प्रॉपर तरीके से ये वर्क भी करने लगेगा। अगर बाय चांस आप लोगों को ये WhatsApp है वो यूज नहीं करना है, उसको रिमूव कर देना है, तो आप क्या कर सकते हैं, सिंपल सा यहां पर आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है आपका Safari browser is a Mac OS, यहां पर टैप करके जैसे लॉग आउट बटन पर टैप करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपका यहां से साइन आउट हो जाएगा। अब लिंक डिवाइस करने की वजह से क्या होगा, आपका पूरा डेटा गाइस यहां पर ट्रांसफर होगा, यानी कि पूरा आप WhatsApp का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप किसी को मैसेज करना चाहते हैं तो आप मैसेज भी कर सकते हैं। अगर उसका स्टेटस आप देखना चाहते हैं तो स्टेटस सब कुछ आप ए टू जेड सारे डेटा है वो आप चेक कर सकते हैं। जैसे मैंने हाई लिखा तो यहां पर हाई भी आ चुका है।
बट प्रॉपर तरीके से वर्क भी करता है। जैसे कि यहाँ पर कोई चैनल भी आप चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पर टैप करके कंटिन्यू बटन पर टैप करेंगे तो आप लोगों को ये जो चैनल है वो भी देखने को मिल जाएगी। तो डेफिनेटली ये पूरा WhatsApp डेटा है वो आप अपने iPad में यूज कर पाएंगे विदाउट एनी इश्यू। ये मैं काफी टाइम से यूज कर रहा हूं, मैंने सोचा क्यों ना आपको भी ये बता दिया जाए तो आप भी अपने iPad में ये जो सारे WhatsApp फीचर है वो डेफिनेटली इजीली यूज कर पाएंगे। सो कमेंट करके गाइस बताइए कि आपको ये WhatsApp ट्रिक पसंद आई या फिर नहीं। सो फॉर मोर iPhone और iPad वीडियो देखने के लिए आप हमारी यूट्यूब चैनल techrush को SUBSCRIBE करना मत भूलना।